आप सभी को सादर प्रणाम। Raksha Ka Bandhan का त्योहार भारत की एक अनूठी परंपरा, जहां पर कच्चे धागों से रिश्ते पक्के किए जाते हों, ऐसा त्योहार जो सामाजिक सौहार्द को बनाता हो, ऐसा त्योहार जो संबंधों में स्थिरता प्रदान करता हो, एक कच्चे धागे का त्योहार जो संबंधों में इतनी प्रगाढ़ता पैदा करता हो कि जिसमें यम और उनकी बहन दोनों आकर के पृथ्वी पर संदेश देते हों कि भाई बहन जैसा प्यार जितना भारत में पवित्र है, पूरे विश्व को इसे सीखना चाहिए। बंधुओं, Raksha Ka Bandhan का त्योहार धार्मिक है, भावनात्मक भी है और समाज को एक संतुलित करने वाला भी है। बहुत सारी इस देश ने ऐसी घटनाओं को सहा है जिसके बाद में ये त्योहार इतना मनाया गया। हर बहन को ये चिंता हुई कि मेरा भाई सही बना रहे, हर भाई को चिंता हुई मेरी बहन सही बनी रहे। भाइयों ने अपनी बहनों के सुहाग बचाने के लिए, भाइयों ने अपनी बहनों के जीवन को अच्छा बनाने के लिए कस्में खाईं। बंधुओं, हम इस विषय में अंदर जाएंगे, उससे पहले हम एक तरफ अपने ध्यान देते हैं कि ऐसे पौराणिक और ऐतिहासिक क्या कारण हुए जब ये Raksha Ka Bandhan का त्यौहार मनाया गया। यदि हम पौराणिक काल में जाते हैं तो सबसे पहले घटना आती है राजा इंद्र की। देवराज इंद्र बार-बार राक्षसों से हार रहे थे। तब किसी ने बताया कि इंद्राणी जब तक तपस्या नहीं करेंगी तब तक राजा इंद्र ऐसे ही हारते रहेंगे। इंद्राणी ने तपस्या की है और अपने तपोबल के दम पर उन्होंने एक सूत्र को बनाया है और एक जो रक्षा सूत्र तैयार किया वो इंद्र के हाथ पर बांधा है। जब राजा इंद्र के हाथ पर सूत्र बांधा, उसकी सकारात्मक ऊर्जा के द्वारा राजा इंद्र ने राक्षसों को परास्त किया है और महारानी इंद्राणी के साथ में फिर से स्वर्ग के आसन पर बैठे हैं।
एक घटना ये आती है और स्कंद पुराण, पद्म पुराण और भागवत में एक घटना और आती है, वामन अवतार की घटना। माता अदिति के गर्भ से वामन अवतार ने जन्म, वामन अवतार में भगवान विष्णु ने जन्म लिया। राजा बलि के पास गए। राजा बलि से कहा कि राजा हमें भिक्षा दो। राजा बलि ने कहा जो मांगेंगी सब दूंगा। वामन अवतार में प्रभु ने कहा कि राजा बलि सोच लो। तो भगवान का जब ये संदेश सुना, राजा बलि भी समझ गए कि ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। तब राजा बलि ने कहा, महाराज आप मांगो तो सही, आपको सब दे दूंगा। बोले हमें तीन पग जमीन चाहिए। बोले तीन पग नाप लो, आपको जितनी जमीन नापनी है। राजा की बात सुनकर के श्री भगवान ने दो डग में पूरा स्वर्ग, पृथ्वी, पाताल तीनों लोक नाप लिए। अब भगवान ने अपना कदम उठाया है। कदम उठा के बोले, राजा बलि ये तो भूमि सारी सृष्टि की दो पग में नाप ली, अब ये बताओ तीसरा अपना पैर कहाँ रखूं मैं। राजा बलि मुस्कुरा करके अपना सिर झुका दिया है। सिर झुका करके बोले हैं, महाराज आप अपने श्री चरण को मेरे सिर पर रख लीजिए। भगवान प्रसन्न हुए। भगवान ने कहा कि तुमने मेरे हृदय को जीत लिया, मांगो मैं तुम्हें क्या वर दूं। राजा बलि मुस्कुराए, बोले मुझसे बर, आप दान मांगने आए थे, मुझे क्या वर देंगे। तब राजा बलि को उन्होंने पाताल का राजा बनाया है। और राजा बलि ने एक वर और मांग लिया कि भगवान सोते जागते पूरे समय आप मेरे सामने रहें, मैं आपका दर्शन करता रहूं। भगवान तो भक्त के अधीन होते हैं, राजा बलि के अधीन हो गए भगवान। अब भगवान 24 घंटे राजा बलि के सामने रहते हैं। बानव, वामनावतार की लीला पूरी करने के बाद में भगवान को लक्ष्मी जी के पास जाना था। बड़ी चिंता हुई लक्ष्मी जी को। तब लक्ष्मी जी के पास में नारद जी आए हैं। नारद जी ने युक्ति समझाई है। तब लक्ष्मी जी राजा बलि के पास में आई हैं। राजा बलि को उन्होंने एक रक्षा सूत्र बांधा है। जब रक्षा सूत्र बांधा तो राजा बलि ने कहा कि आज से आज आप मेरी बहन हो गई, बताइए बहन मैं आपको क्या दूं, उपहार स्वरूप क्या दूं। तब लक्ष्मी जी ने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे श्री भगवान चाहिए, मैं श्री भगवान के साथ रहना चाहती हूँ। क्योंकि पहली बार बहन ने मांगा है तो भाई कैसे मना कर पाता। राजा बलि ने भगवान को सहर्ष लक्ष्मी जी को दिया है। फिर श्री भगवान लक्ष्मी जी के साथ विचरण करने लगे। एक घटना ये आती है। तीसरी घटना आती है महाभारत के समय की। भागवत में भी इसका वर्णन आता है। राजसूय यज्ञ चल रहा है, पांडवों ने भगवान कृष्ण को बुलाया है अपने यहाँ पर। तो शिशुपाल ने अभद्र व्यवहार किया, जब पूरी सीमा लांघ दी तो भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र शिशुपाल के पीछे भेज दिया। शिशुपाल का वध हुआ है और जब सुदर्शन चक्र आकर के श्री भगवान की उंगली में लगा आया है तो वो जन कैसे ऐसे लगा, तो भगवान की उंगली से रक्त की धार बहने लगी। वहीं पास में द्रौपदी खड़ी हुई थी। द्रौपदी ने अपने रेशम की साड़ी का चीर फाड़ा है, चीर फाड़ करके भगवान की उंगली में बांधा है। भगवान ने कहा, द्रौपदी आगे के समय में मैं तुम्हें इस जो चीर तुमने बांधा है मैं उसका उपहार स्वरूप साड़ी दूंगा। जब द्रौपदी का चीर हरण हुआ है उस समय भी श्रावण मास की पूर्णिमा बताई जाती है। ये जो घटनाएं हुई सारी श्रावण मास की पूर्णिमा में हुई। और महाभारत में एक जगह और रक्षाबंधन का वर्णन आता है। एक बार भगवान कृष्ण के पास में युधिष्ठिर जी बैठे हुए हैं। युधिष्ठिर जी ने पूछा कि हे गोविंद, मैं इन कष्टों से कैसे छुटकारा पाऊं? तब श्री भगवान ने कहा कि तुम अपनी सेना में के साथ में रक्षा सूत्र बांधो, एक दूसरे को रक्षा सूत्र बांधो, जिससे तुम्हारे सारे संकट कटेंगे। और उसका परिणाम आप देखिए, युधिष्ठिर की सेना जीत गई, मंगलकारी परिणाम हुए।
अब ये रक्षाबंधन का त्यौहार का हमने पौराणिक प्रसंगों को देख लिया। रक्षाबंधन का ऐतिहासिक क्या प्रयोजन था? रक्षाबंधन का ऐतिहासिक प्रयोजन में जाने पर थोड़ा मन में बड़ा क्षोभ होता है, क्योंकि भारत ऐसी स्थिति से गुजरा जहां पर कभी हमने विचार भी नहीं किया था भारत किन स्थितियों से गुजरेगा। मालूम नहीं ऐसी स्थितियां क्यों हुई। जब योद्धा युद्ध में जाया करते थे तो उनकी बहनें उनके टीका लगाती थीं और हाथ में रक्षा सूत्र बांधा करती थीं और उनको याद दिलाती थी कि भैया जब जब तुम्हारी कलाई पर ये रक्षा सूत्र बंधा दिखेगा, तुम्हें तुम्हारी निगाह इस रक्षा सूत्र पर जाएगी, तुम्हें अपनी बहनों की याद आएगी कि मुझे अपनी बहनों की इज्जत बचानी है। ये वो समय था जब क्रूर मुगल आक्रांताओं ने भारत पर हमला किया था और इस भारत की जो हमारी पवित्र आत्मा युवतियां थीं उनको ले जा करके अपने हरम में शामिल कर दिया करते थे, उनके साथ व्यभिचार किया करते थे, उनके साथ अनाचार किया करते थे। तब बहनों ने अपने भाइयों के हाथ में रक्षा सूत्र बांध कर के उनसे एक प्रार्थना की थी, भैया हमारे प्राणों की रक्षा आपके हाथ में, भैया कैसे करके हमारे प्राणों की रक्षा करो, नहीं तो हम अपने को आग में जला लेंगे। भाई जब जब लड़ाई में उन अपने हाथ पे अपनी बहन के द्वारा बंधे हुए rakhi को देखते थे, उस धागे को देखते थे, तो वो और जोश में आ जाया करते थे। फिर वो उन क्रूर आक्रांताओं को मारा करते थे। बंधुओं, धीरे धीरे करके ये परंपरा कालांतर में रक्षाबंधन के नाम से फिर विख्यात हुई कि श्रावण मास की पूर्णिमा को भाई बहन की रक्षा के प्रण लेते हैं और बहन भाई की रक्षा का प्रण लेती हैं। रक्षाबंधन की शुरुआत ऐसे हुई। अब हम शास्त्रीय विधि देखते हैं कि शास्त्रीय विधि में कलाई पर ही क्यों rakhi बांधी गई, कलाई पर ही क्यों मौली बांधी गई, कलावा कलाई पर क्यों बांधा गया, इस विषय पर दर्शन करते हैं। शास्त्रों का ऐसा मत है कि हाथ में मौली, कलावा या rakhi जो हम बांधते हैं उससे त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु, महेश एवं उनकी शक्तियां, त्रिदेवियां लक्ष्मी जी, पार्वती जी और सरस्वती जी अपनी कृपा करते हैं। हाथ के मूल में जब हम देखेंगे तो वहाँ तीन रेखाएं होती हैं जिनको मणिबंध कहा जाता है। भाग्य और जीवन की रेखाएं इसी मणिबंध से ही प्रारंभ होती हैं और मणिबंध की इन तीन रेखाओं में त्रिताप, दैहिक, दैविक और भौतिक तापों को देने, देना और इनसे मुक्ति करने की शक्ति होती है। और इन तीनों मणिबंधों के नाम शिव, ब्रह्मा और विष्णु कहलाए जाते हैं। और जब हम मौली, कलावा या rakhi को मंत्र से अभिमंत्रित करके उस स्थान पर पहनते हैं तो ये सूत्र त्रिदेवी और त्रिदेवियों को समर्पित हो जाता है, जिसके फलस्वरूप ब्रह्मा जी हम पर कृपा से कीर्ति देते हैं, भगवान विष्णु कृपा से हमारी रक्षा करते हैं और शिव जी की कृपा से दुर्गुणों का नाश होता है। वहीं त्रिदेवियों की कृपा में महारानी लक्ष्मी से हमें धन प्राप्त होता है और पार्वती के दुर्गा रूप से हमें शक्ति मिलती है और सरस्वती की कृपा से हमें बुद्धि प्राप्त होती है। इस प्रकार रक्षा सूत्र धारण करने वाले प्राणी की सब प्रकार से रक्षा होती है। बहन जो हमारे हाथ में ये धागा बांधती हैं, ये सूत्र बांधती हैं, वो परमपिता परमात्मा से हमारी मंगल कामना के लिए बांधती हैं। चूँकि बहनों ने हमारी मंगल कामना के लिए ये सूत्र हमारे लिए बांधा है, तो हम भाइयों का भी कर्तव्य होता है कि हम अपनी बहनों की रक्षा करें। इसलिए दोनों एक दूसरे की रक्षार्थ ये मंगल अनुष्ठान किया करते हैं, जो Raksha Ka Bandhan का पर्व कहलाता है। आज इतना ही। आप सभी को मेरे प्रणाम।